नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सज्जनों, हर महीने की तरह अब अगस्त का महीना मेष राशि के लिए कैसा जाने वाला है, क्या-क्या उसमें सावधानियां रखनी है और क्या-क्या परिणाम उसमें हमें प्राप्त हो सकते हैं, ये जानकारी हम आपको देने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए, वैसे तो सारी जो ग्रहों की स्थिति होती है, हर ग्रह हर महीने चेंज नहीं होते। जैसे राहु है, शनि है, बृहस्पति है, ये हमेशा कोई एक साल में चेंज होता है, कोई डेढ़ साल में चेंज होता है, कोई ढाई साल में चेंज होता है, तो उनका तो लगभग परिणाम एक जैसा ही चलता है। जैसे अब आपके शनि एकादश स्थान में हैं, तो एकादश स्थान का शनि लाभकारी होता है, अपने घर के अंदर बैठा हुआ है, तो ये महीना लाभ के लिए आपके लाभ के लिए अच्छा है, लेकिन मानसिक रूप से क्रोध आपको ज्यादा आएगा, उसका आपको कंट्रोल करना होगा। साथ ही अगर आप विद्यार्थी हैं तो पढ़ाई में आपको ध्यान देना होगा। आप में आलस्य आ सकता है, प्रमाद आ सकता है, आज का काम कल पर टालने की प्रवृत्ति आपकी हो सकती है, तो उसमें आप सुधार करोगे तब ही आप विद्या के क्षेत्र में आगे बढ़ पाओगे। राहु आपके द्वादश स्थान के अंदर हैं, इनकम तो अच्छी होंगी शनि की वजह से, लेकिन कहीं ना कहीं आप ऐसा इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं जो कि नुकसान की तरफ जा सकता है। तो कहीं का देन लेन जो है आप ना करें, कहीं इन्वेस्टमेंट आप ना करें, और कहीं भी कोई भी जो है आपत्तिजनक स्थिति भी जीवन के अंदर आ सकती है, कोई लीगल प्रॉब्लम भी आपके जो है हो सकती है, तो उसके प्रति आपको सावधान रहना होगा। लेकिन अगर कोई लीगल प्रॉब्लम, प्रॉब्लम हुई भी तो उसके अंदर आप इजीली निकल जाएंगे। बृहस्पति आपके बहुत बढ़िया हैं, दूसरे स्थान के अंदर बृहस्पति हैं। कुल की, कुटुंब की, धन की वृद्धि होगी, अच्छे माहौल घर के अंदर मनाए जाएंगे, और कोई शत्रु पक्ष से कहीं ना कहीं कोई ना कोई समझौता भी जो है वो हो करके आगे आपका काम बढ़ेगा। भाग्य की वृद्धि होगी। और अगर कोई अभी तक कहीं पर कोई सर्विस का योग संयोग नहीं बना है तो वो आपका बन सकता है, राज्य की कृपा आपको प्राप्त होगी। वैसे 17 अगस्त से आपके 17 अगस्त तक कुछ चिंताएं आपकी रहेंगी, लेकिन 17 अगस्त के बाद उन चिंताओं से मुक्ति आपको प्राप्त हो जाएगी। पढ़ने वालों की रुचि 17 अगस्त के बाद अधिक बढ़ जाएगी और आगे वो सफलता की तरफ भी जाएंगे। अब मैं दैनिक राशिफल आपको देता हूं।
एक और दो तारीख ये आपके लिए विजय की है। इसके अंदर किसी भी क्षेत्र में हैं आप तो वहां पर विजय आपको प्राप्त होगी, सफलता प्राप्त होगी। विजय का मतलब है सफलता। तीन, चार, पांच तारीख ये थोड़ी सी चिंताजनक है, इसका जो है आपको ध्यान रखना होगा। छः और सात तारीख ये आपके लिए बहुत बढ़िया है। वो किसी भी क्षेत्र का आदमी है, व्यापारी है, नौकरी करने वाला है, मजदूर है, किसान है, हर किसी के लिए वो बढ़िया जाएगी। लेकिन आठ, नौ, दस तारीख इनके अंदर आपको विशेष करके ध्यान रखना होगा, क्योंकि कहीं कोई विवाद आपके साथ में हो सकता है, तो मौन रहना उस समय पर आपके लिए ज़्यादा हितकारी होगा। ग्यारह और बारह तारीख आपके लिए व्यापार के लिए, पति पत्नी के लिए बहुत बढ़िया जो है माहौल उत्पन्न करेंगे। लेकिन इसके साथ ही साथ तेरह और चौदह तारीख ये आपके स्वास्थ्य में गिरावट लाएगी, तो उस समय पर आपको सावधान रहना होगा। कहीं बाहर का, कोई दूर का, कोई टूर का प्रोग्राम है तो उसको आप स्थगित करें और दो दिन दूध और चीनी का जो है आपको दान करना चाहिए। पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस, ये सात दिन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है इस महीने के, और इसके अंदर आपको लाभ भी होगा, लंबी यात्राएं भी होंगी, वो यात्राएं धार्मिक भी हो सकती हैं, भाग्य की वृद्धि होगी, राज्य से जो है लाभ होगा, राज्याधिकारियों से लाभ होगा, पिता से लाभ होगा, यश की प्राप्ति होगी और अकस्मात धन की प्राप्ति के योग भी आपके बनेंगे। इसके साथ ही बाईस और तेईस तारीख यहाँ पर ये दो दिन कहीं आपको कोई नुकसान ना हो जाए, धन का नुकसान, कोई अपव्यय, अधिक खर्चा और या फिर देन लेन के अंदर कहीं कोई धोखा, ये इस प्रकार की स्थिति बन सकती है। तो इन दो दिनों में आपको सावधान रहना होगा। बाकी चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस, उनतीस तारीख यहाँ तक आपको अच्छा परिणाम मिलेगा। स्वयं भी प्रसन्न रहेंगे, घर वाले प्रसन्न रहेंगे, धन की आमदनी जो है इसके अंदर होगी, कोई नया आगंतुक घर के अंदर आ सकता है जिसको लेकर के बहुत उत्सव जैसा माहौल घर में हो सकता है। अच्छे मित्र जो है आपको प्राप्त हो सकते हैं, भाइयों का सहयोग आपको प्राप्त हो सकता है। लेकिन तीस तारीख जो है ये थोड़ी सी चिंताजनक रहेगी। ये जानकारियां मैंने आपको दी। अब आपको और कोई जानकारियों की आवश्यकता है तो ये नीचे जो दिए हुए लिंक हैं, नंबर हैं, यहाँ पर संपर्क करके जिस भी विषय में आपको जानकारी चाहिए, ज्योतिष में, वास्तु में या अन्य कोई परेशानियों के विषय में, तो आप अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके जो भी आप जान करके लाभ उठाना चाहते हैं, लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। हमारी Website है www.Shree Vashishth dot com।